नमस्कार दोस्त मैं अनुराग जोसी जोसी नीज चैनल के माध्धम से आपका बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ आज एक ऐसे देश के बारे में इस वीडियो को बनाने जा रहा हूँ जहां पर केवल पूरुस महिलाओं के गुलामी करते हैं उन्हें केवल एक जानवर समझा जाता है आप लोग को को हो सकता है ये बात मालूम ना हो लेकिन ये बात विल्कुल रियल है वैसे तो हमारा देश एक पूरुस प्रधान देश है यानि पूरुसों को ज़्यादा महा तो दिया जाता है लेकिन एक एसा देश है जहां पूरु सदे से उसके पहले कर लो हमारे चैनल को सब्सक्राइब वीडियो को सेयर दोस्त जरू कर देना क्योंकि यहां पर ऐसे ही वीडियो की आने का सिलसिला कभी खतम नहीं होता दरसल हम बात कर रहे हैं इतर वर्ड किंगडम की यहां की मोल नागरिक पुरुस नहीं बलकि महिलाएं और पुरुस यहां की महिलाओं की गुलामी करते हैं यहां पुरुसों को जानवा ही समझे जाता है इससे उपर वो कुछ भी नहीं है पुरुसों को महिलाएं गुलामी के लिए रखती हैं गुलाम को अगर सराप पीना होता है तो पहले मार्किन के पैरों पर ढाली जाती है और इसके बाद ही गुलावं से पी सकता है दूसरे देश से आने वाले पूर्सों को यहां रानी के बैठने के लिए एक सोफाब बनना पड़ता है बुमन ओवरमेन स्लोगन वाला यहादेश 1996 में यूरोपियन देश चिक रिपब्लिक से बना था लेकिन इसे अने राष्टों ने देश का दर्जा नहीं दिया है इस देश का पूरा सासन महारानी पेट्रिसिया वण के हाथों में है और उनको ही देश के कानून में परिवर्तन करने का अधिकार है हलाकि महारानी पेट्रिसिया का चेहरा आज तक बाहरी दुनिया में किसी ने नहीं देखा तीन हेक्टियर यानी साथ समलो चार एकड की जमेन पर बने इस देश की राजधानी ब्लैक सिटी है और इसका अपना जंडा, केरंसी, पासपोर्ट और पुलिस फोर्स है देश में छोटी जील, घास के मैदान, वर्ट ट्रैक, स्विमिंग, पूल, रेश्टोरेंट, नाइट क्लाब और कई मारते हैं मुखी मारत महारानी का महल है यहां से पूरे देख का साथ की नागरिकता केवल महिला ही ले सकती है, पुरुस नहीं जिसके पास कम से कम एक पूरुस गुलाम होना अतियावस्तक है उसे पांच दिन के लिए महल में रहना पड़ेगा, ओभी सारे नियमों का पालन करते हुए महारानी के साथ अगर आप इंडिया में पैदा हुए हो, एक मर्द के रूप में, तो अपने आपको बहुत बड़े भागसाली समझो अगर आप वहां पर पैदा हुए होते, तो आपको मातर एक गुलाम समझा जाता है और एक जानूर की तरह बरताओ किया जाता है लेकिन दोस्त मैं एक चीज और कहना चाहूंगा कि इस दुनिया में, चाहे वो पूरुस हो, चाहे वो महिला है दोनों को खुदा ने अपने ही हातों से बराबर समय में बनाया है और बराबर इज्जत से बनाया है अगर आप एक पूरुस हो इस दुनिया में हो तो बिना इस्तिरी से आप असंभा हो और एक इस्तिरी अगर इस दुनिया में आई है तो भी एक बिना पूरुस के असंभाव है तो दोस्त एक दूसरे के आप पूरा को दोनों जब तक नहीं रहेंगे तब तक इस दुनिया में स्रिष्टी का आगे अनुवरत जो चल रहा है ये चीछ असंभव है सो प्लीज यार इस तरियों के भी इज़त करो और इस तरियां पूर्सों की तो करती ही है दोस्त ना ही कोई बड़ा होता है ना ही कोई छोटा बस आपका सोच बड़ा और छोटा बनाता है इस दुनिया में आप देख सकते हो टीन आड़ा भी यसी आई यस भी निगल दी है ठीक अब उनके बारे में दोस्त और क्या बोलना सो प्लीस यार खुदा के हाँ जब सभी बनाए गए हैं बराबर तो हम तो इनसान तुछ जीव हैं हमें तो उनका पारण करना ही चाहिए सो प्लीस यार हमेशा लड़कियों के भी इज़्यत करो उनकी देह से मत खिलवार करो चलिए ठीक आसा करते हैं यह आप इस सोसल मैसेज को पहुचाने के लिए वीडियो को आवस्य सेयर करोगे और एक इंसान होने का फर्ज अधा करोगे मिलते हैं नए वीडियो पर तब तक के लिए बोलो यार जय हिंद गुण दिमात्रम